कहते हैं कि प्यार अंधा होता है, पर प्यार इतना भी अंधा नहीं होता है कि अच्छे और बुरे की परख ना हो सके। जो इंसान जानबूझ करके गलत रास्तों पे चल पड़ता है, उसे बर्बाद होने से कोई नहीं बचा सकता है। आज के कहानी में एक व्यक्ति इसी प्यार मोहब्बत के चक्कर में इस कदर से अंधा हो जाता है कि उसे अच्छे और बुरे की परख ही नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से एक दिन हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चला जाता है और फिर उसके पीछे न जाने कई लोगों की ज़िंदगियां भी हमेशा के लिए बर्बाद हो जाती है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है झारखंड प्रदेश की। झारखंड का एक शहर पड़ता है गुमला और इसी गुमला का एक इलाका पड़ता है पतिया कॉलोनी। पतिया कॉलोनी का रहने वाला रविंदर महतो, जिसकी उम्र है लगभग 30 साल के आसपास, पत्नी का नाम पूनम, जिसकी उम्र है लगभग 26 साल के आसपास। रविंदर के दो छोटे बच्चे। रविंदर जो कि एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता है, ठीक ठाक पैसे भी कमाता है, अपने परिवार के साथ बड़े खुशहाल तरीके से जीवन व्यतीत करता है। बात कर रहा हूँ मैं 4 जनवरी 2023 की सुबह के आसपास रविंदर की पत्नी रोती बिलखती नज़दीकी पुलिस थाने में पहुंचती है और फिर पुलिस वालों से एक कंप्लेन दर्ज कराती है। पुलिस जब पूनम को रोते बिलखते देखती है, पहले उसे तसल्ली से बिठाती है और फिर आराम से उसे पूछताछ करती है। पूनम कहती है कि साहब, मेरे पति का नाम रविंदर महतो है, जिसकी उम्र है लगभग 30 साल के आसपास। मेरे पति तीन महीने से लापता है, प्लीज़ आप उसे कहीं से भी ढूंढ ला दीजिए, मेरे दो छोटे छोटे बच्चे हैं। पूनम जब इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहती है तो पुलिस पूनम से पूछताछ करती है कि जब तुम्हारा पति तीन महीने से लापता है तो फिर तीन महीने तक तुम कहाँ थी, तीन महीने बाद आखिर तुम पुलिस थाने क्यों पहुँची। इस पे पूनम कहती है कि साहब, मैं अपने पति की तीन महीने से तलाशी कर रही थी, मैं अपनी तमाम कोशिश कर ली, लेकिन मेरे पति का कहीं कुछ पता नहीं चला, तब जा कर के मैं पुलिस थाने आई हूँ। मैं आप लोगों से हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि किसी भी तरीके से आप लोग मेरे पति को ढूंढ दीजिए। पुलिस फिर से पूनम से पूछताछ करती है कि तुम्हारा पति घर से कब निकला था और कहाँ जाने के लिए निकला था, जब तुम्हारा पति घर से निकला था क्या तुम्हारे उसके साथ में कोई लड़ाई झगड़ा तो नहीं हुआ था। इस पर पूनम कहती है कि साहब, मेरे पति के साथ में आज तक कभी कोई लड़ाई झगड़ा ही नहीं हुआ है। मेरा पति 30 अक्टूबर 2022 को सुबह सुबह घर से निकले थे, लेकिन जब घर से निकले थे तो मुझे नहीं बता करके गए कि वो कहाँ जा रहे हैं। पुलिस पूनम से पूछताछ करती है कि क्या तुम्हें किसी पे शक है कि तुम्हारा पति कहाँ जा सकता है या फिर तुम्हारे पति के साथ में कोई कुछ गलत कर सकता है। इस पर पूनम कहती है कि साहब, एक महिला है जिसका नाम है संजू, जिसकी उम्र है लगभग 24 साल के आसपास, जो कुम्हार टोली निवासी थाना सिमडेगा की रहने वाली है। दरअसल मुझे शक है कि संजू ने ही मेरे पति को अपहरण कर लिया है। पूनम जब इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहती है तो पुलिस फिर से पूनम से पूछताछ करती है कि आखिरकार तुम्हें संजू के ऊपर ही क्यों शक है और संजू और तुम्हारे पति के बीच में रिश्ता क्या है।
पूनम जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताती है तो इसे सुनने के बाद पुलिस भी कहीं ना कहीं यकीन कर जाती है कि रविंदर का अपहरण ही नहीं हुआ है, बल्कि रविंदर के साथ कुछ गलत भी हो सकता है। इसीलिए पुलिस पूनम के ही तहरीर पे रविंदर के अपहरण का नामजद मुकदमा दर्ज करती है और फिर इस केस की छानबीन करने के लिए एक टीम का गठन करती है। और फिर 7 जनवरी 2023 को पुलिस अपने टीम के साथ संजू के घर पर पहुंचती है। संजू से पूछताछ नहीं करती है, बल्कि संजू को अपने कस्टडी में लेकर सीधे थाने पहुंच जाती है और फिर थाने में ला करके संजू से रविंदर के बारे में पूछताछ करती है। तो संजू पुलिस वालों को इधर उधर की जवाब देना शुरू करती है। इसीलिए पुलिस अब अपना असली रूप दिखाती है। पुलिस जैसे ही अपना असली रूप दिखाती है, संजू भी तुरंत अपनी सच्चाई कबूल कर लेती है। संजू कहती है कि साहब रविंदर की तीन महीने पहले ही हत्या कर दी गई है, लेकिन इस हत्या की जब पूरी कहानी बताती है तो उसमें एक पर एक कई सारे नाम सामने निकल कर आता है। संजू बताती है कि वो एक विधवा है। संजू के पति का आज से ठीक दो साल पहले ही एक एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है। संजू की एक बड़ी बहन है जिसका नाम है कौशल्या। कौशल्या जिसकी उम्र है लगभग 28 साल के आसपास। कौशल्या के पति का नाम विकास। कौशल्या और विकास रविंदर के ही इलाके में रहते हैं। दरअसल विकास और रविंदर दोनों बचपन के दोस्त हैं, लेकिन विकास की भी आज से ठीक तीन साल पहले ही बीमारी की वजह से मौत हो जाती है। जैसे ही विकास इस दुनिया को छोड़ के चला जाता है, इससे रविंदर को भी काफ़ी गहरा सदमा लगता है। लेकिन जब विकास इस दुनिया को छोड़ के जाता है तब तक कौशल्या का कोई भी बच्चा नहीं होता है। इसीलिए कौशल्या अब बिल्कुल अकेले रह जाती है। जब उसका पति इस दुनिया को छोड़ के जाता है, अपने पति के सामने दहाड़े मार करके रोना धोना शुरू करती है। जब रविंदर अपने दोस्त के मौत पे उसके घर पे जाता है, उसकी पत्नी को जब रोते बिलखते देखता है, रविंदर को भी बर्दाश्त नहीं हो पाती है। इसीलिए रविंदर कौशल्या को समझाते हुए कहता है कि भाभी, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी आपके पति का दोस्त जिंदा है, जब तक मैं जिंदा हूँ आपको कोई भी तकलीफ नहीं होने दूंगा। उसके बाद से रविंदर अक्सर कौशल्या के नंबर पर फ़ोन करता है, उसका हाल चाल पूछता है, उसकी मदद भी करता है। अगर कौशल्या को पैसों की ज़रूरत पड़ता है तो रविंदर कौशल्या को पैसे भी देता है। लेकिन रविंदर जब कौशल्या से बातचीत करना शुरू करता है, बातचीत करते करते रविंदर और कौशल्या दोनों कब एक दूसरे के करीब आ जाते हैं दोनों को मालूम नहीं चलता है और आखिरकार रविंदर और कौशल्या के बीच में लव अफेयर शुरू हो जाता है। उसके बाद से रविंदर जब भी कौशल्या के घर पे जाता है तो कौशल्या के घर में ही रविंदर और कौशल्या के बीच में संबंध बनता है। एक बार जब ये सिलसिला शुरू होता है उसके बाद से कभी थमने का नाम ही नहीं लेता है। अक्सर रविंदर कौशल्या के घर पे जाता है और उसी के घर में उससे मुलाकात करता है और फिर वापस अपने घर चला आता है। प्यार का सिलसिला तो ये शुरू होता है, लेकिन इस बात की जानकारी रविंदर की पत्नी पूनम को कभी मालूम नहीं चलता है। नवंबर 2021 के दूसरे सप्ताह में रविंदर जब एक बार कौशल्या से मुलाकात करने के लिए उसके घर पे जाता है, उस दिन कौशल्या रविंदर से कोई बातचीत नहीं करती है। दरअसल कौशल्या रविंदर से खफा दिखाई दे रही थी।
रविंदर भी कौशल्या से कुछ पूछताछ नहीं करता है। कुछ देर तक वहाँ बैठता है, जब कौशल्या उससे बातचीत नहीं करती है रविंदर वापस अपने घर चलाता है। लेकिन जब घर वापस आता है, रास्ते भर कौशल्या के बारे में ही सोचते रहता है कि आखिरकार कौशल्या उससे नाराज़ क्यों है, क्योंकि उसकी कौशल्या से कोई झगड़ा तकरार भी नहीं हुआ है। आखिरकार अगले दिन रविंदर फिर से कौशल्या के घर पे जाता है उससे बातचीत करने के लिए, लेकिन अगले दिन भी कौशल्या रविंदर से कोई बातचीत नहीं करती है। अगले दिन भी रविंदर जब घर वापस आता है तो अब सच्चाई जानने के लिए इसके फिराक में लग जाता है और फिर कौशल्या के बारे में आस पड़ोस के लोगों से पूछताछ करना शुरू करता है। आस पड़ोस के लोगों से जब पता लगाने की कोशिश करता है, आखिरकार रविंदर को सच्चाई मालूम चल ही जाता है। दरअसल कौशल्या का अपने ही इलाके का रहने वाला राजेंद्र साहू से लव अफेयर शुरू हो चुका था। राजेंद्र साहू जो कि रविंदर से काफ़ी मालदार व्यक्ति था, रविंदर से उम्र में भी छोटा था और उसे देखने में काफ़ी हैंडसम था। जैसे ही रविंदर को सच्चाई मालूम चलता है, तब रविंदर को लगता है कि शायद अब कौशल्या उसके जीवन में कभी वापस नहीं आएगी। रविंदर हालांकि कोशिश करता है कौशल्या से बातचीत करने के लिए, लेकिन कौशल्या रविंदर से ना तो कभी बातचीत करती है और ना ही उससे मिलने के लिए दोबारा कभी अपने घर पे बुलाती है। लेकिन जैसे ही रविंदर का कौशल्या से दूरी होता है, रविंदर कौशल्या के बगैर रह ही नहीं पाता है। अक्सर उसी के बारे में सोचते रहता है। अपनी पत्नी को रहते हुए भी रविंदर एकदम तन्हा महसूस करता है। रविंदर जब कौशल्या से मुलाकात करने के लिए उसके घर पे जाता है, उसी बीच में कौशल्या की बहन संजू भी कभी-कभी उसके घर पे आती है और अपनी बहन से मुलाकात करती है। संजू जब अपनी बहन से मुलाकात करने के लिए उसके घर पे जाती है तो रविंदर भी उसे देखता है और संजू से बातचीत करता है। संजू जो कि देखने में बेहद ही खूबसूरत, अपनी बहन से भी कम उम्र की है, लेकिन संजू का भी पति इस दुनिया को छोड़ के जा चुका है। संजू भी विधवा है। उसकी खूबसूरती को देख करके रविंदर को लगता है कि शायद संजू की भी वही हाल होगी जो उसकी बहन कौशल्या की है। उसकी खूबसूरती देख करके उसके तरफ आकर्षित तो होता है, लेकिन चाह कर भी रविंदर संजू से बातचीत नहीं कर पाता है, क्योंकि रविंदर का कौशल्या के साथ में लव अफेयर चल रहा था। लेकिन रविंदर का जैसे ही कौशल्या से दूरी होता है, अब रविंदर संजू के घर आना जाना शुरू करता है, उससे मुलाकात करता है। दरअसल संजू को अपने प्यार के लपेटे में लेने की कोशिश करता है। जब भी संजू के घर पे जाता है, अपनी दिल की बात सारे संजू से बताता है। संजू भी जब रविंदर से बातचीत करती है, काफ़ी हंस खिलखिला करके बातचीत करती है, हंस कर मुस्कुरा कर जब रविंदर से बातचीत करती है तो रविंदर को भी लगता है कि शायद संजू को उससे प्यार हो चुका है। लेकिन संजू का यह फितरत होता है कि जब भी वो किसी से बातचीत करती है, हंसकर मुस्कुराकर ही बातचीत करती है और इसी से रविंदर को गलतफहमी हो जाता है कि शायद संजू को उससे प्यार हो चुका है। लेकिन संजू रविंदर से प्यार नहीं करती है, बल्कि अपने ही इलाके के रहने वाला अजय से प्यार करती है। रविंदर को संजू से एक तरफा प्यार हो जाता है। रविंदर जब भी संजू के घर पे जाता है, अपने प्यार का इजहार करता है, लेकिन संजू एक बार भी उसके प्यार को एक्सेप्ट नहीं करती है। हर बार रविंदर को इनकार कर देती है। लेकिन फिर भी रविंदर अपनी बातों से पीछे नहीं हटता है। रविंदर को यकीन होता है कि शायद एक न एक दिन संजू उसकी बातों को ज़रूर समझेगी और उसके प्यार को कबूल ज़रूर करेगी।
इसलिए अक्सर अब संजू के घर पे जाता है, बार बार अपने प्यार का इजहार करता है। बार बार जब अपने प्यार का इजहार करता है, इससे संजू काफ़ी तंग आ जाती है और तंग आकर के एक दिन अपनी बड़ी बहन कौशल्या के नंबर पर फ़ोन करती है और रविंदर के बारे में सब कुछ सच्चाई बता देती है। कौशल्या को जैसे ही सच्चाई मालूम चलता है कि अब उसका आशिक रविंदर उसे छोड़ करके उसकी छोटी बहन संजू को परेशान करने लगा, इसलिए कौशल्या संजू से कहती है कि अगर तुम्हें रविंदर से पीछा छुड़वाना है तो उसका मात्र एक ही उपाय है कि तुम रविंदर को हमेशा के लिए इस दुनिया से हटा दो। कौशल्या जब इस तरह की बात संजू से कहती है, संजू भी इस काम को करने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन संजू जब इस काम को करने के लिए तैयार होती है तो अपने इस षड्यंत्र में अपने आशिक अजय को भी शामिल कर लेती है। साथ ही साथ अपनी बहन कौशल्या और कौशल्या के आशिक राजेंद्र साहू को भी शामिल कर लेती है। और फिर इसी षड्यंत्र के तहत 30 अक्टूबर 2022 को संजू रविंदर के नंबर पर फ़ोन करती है और उसे मिलने के लिए अपने घर पर बुलाती है। जैसे ही फ़ोन करती है, रविंदर भी खुशी के मारे झूम उठता है। रविंदर को लगता है कि शायद अब संजू को उसके प्यार का एहसास हो चुका है और 30 अक्टूबर 2022 को सुबह सुबह ही अपने पत्नी को बिना कुछ बताए संजू से मिलने के लिए उसके घर पे चला जाता है। जब उसके घर पे पहुंचता है तो संजू भी अपने षड्यंत्र के तहत रविंदर के सामने ऐसे पेश आती है जैसे वो रविंदर का बरसों से इंतज़ार कर रही थी। मीठी मीठी बातें करती है, बातचीत करते करते आखिरकार पूरे दिन का वक्त गुजर जाता है। शाम के वक्त संजू तुरंत ही अपनी बहन के नंबर पे फ़ोन करती है और कहती है कि रविंदर मेरे घर पे आ चुका है। इस पे कौशल्या कहती है कि किसी भी तरीके से उसे पूरी रात अपने घर पे ठहराओ और कल सुबह अपने ही इलाके के छंदा नदी के किनारे लेकर पहुंचो। वहाँ पे पहले से ही मैं, तुम्हारा दोस्त अजय और मेरा आशिक राजेंद्र मौजूद रहेंगे। जैसे ही तुम वहाँ पर लेकर आओगे, हम रविंदर का काम तमाम कर देंगे। जैसे तैसे पूरी रात गुजर जाती है। अगले दिन संजू रविंदर को घूमने के बहाने शाम के वक्त इसी छंदा नदी के किनारे लेकर के जाती है। लेकिन रविंदर जैसे ही नदी के किनारे पहुंचता है, वहां पे अजय और राजेंद्र को देखता है। अजय राजेंद्र और कौशल्या को जब अपने सामने देखता है, देखने के बाद रविंदर को समझने में देर नहीं लगता है कि संजू ने उसके साथ धोखा कर दिया है। इससे पहले कि रविंदर वहां से भाग खड़ा हो, अजय और राजेंद्र रविंदर को पकड़ लेते हैं और फिर पकड़ करके उसकी गला दबाकर वहीं पे हत्या कर देते हैं और फिर उसके सर को उसके धड़ से अलग करके वहाँ पे बनाए गए पहले से गड्ढे में उसकी डेड बॉडी को डाल करके ऊपर से मिट्टी भर देते हैं और फिर वापस सब के सब अपने घर चले जाते हैं। इधर अगले दिन से रविंदर की पत्नी पूनम रविंदर की हर जगहों पे तलाशी करती है, लेकिन रविंदर का कहीं कुछ पता नहीं चलता है और देखते ही देखते लगभग तीन महीने का समय गुजर जाता है। जब अपने पति का तलाशी करती है तब पूनम को मालूम चलता है कि उसके पति का किसी संजू नाम की महिला के साथ में लव अफेयर चल रहा था। इसलिए अब पूनम संजू से मुलाकात करने के लिए उसके घर पे नहीं जाती है, बल्कि सीधे नज़दीकी पुलिस थाने में पहुंच जाती है और पुलिस को बता देती है।
वाकई में जब संजू ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताती है तो पुलिस संजू के ही तहरीर पे उसके आशिक अजय को भी अपने कस्टडी में लेकर आती है। फिलहाल संजू की बहन और उसकी बहन का आशिक राजेंद्र फरार चल रहे हैं। पुलिस दोनों की तलाशी कर रही है। पुलिस का कहना है कि हम बहुत जल्द ही कौशल्या और उसके आशिक राजेंद्र को भी अपने कस्टडी में लेकर आने वाले हैं। फिलहाल पुलिस ने संजू और उसके आशिक अजय दोनों को अपने कस्टडी में लेकर इन दोनों पे गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को परेशान नहीं करना है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना है। बस आपको बताना है आप जहां भी रहें सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।